जैन दोस्तों स्वागा था पसिक्षा कमप्टिशन क्लासेस में दोस्तों आज किस वीडियो में हम यंपी पीस्टी भरती 2019-2020 की बात करेंगे और इस वीडियो के माध्यम से यंपी पीस्टी विकेंसी के बारे में पूरी जानकारी आपको डीटेल से देंगे दोस्तों दो साल का इंतजार समाप्त हो चुका है और यंपी पीस्टी की विकेंसी आ चुकी है तो बहुत बड़ी खुसकबरी है यंपी पीस्टी की तैयारी करने वाले अभ्यारतियों को दोस्तों यंपी पीस्टी का आफिशल नोटिपिकेंसन जारी हो चुका है पूरी जारिकारी आपको डीटेल से मिलती रहेगी तो सबसे पहले दोस्तों चलिए आपको आफिशल नोटिपिकेशन दिखा देते हैं दोस्तों यह हमने आफिशल नोटिपिकेशन को पहले ही डाउनलोड कर लिया है अगर आपको भी चाहिए तो वीडियो के नीचे लिंक द इथा आप देखेंगे कि आनलाइन आवधें करने की अमटीम 90 दो संबर को बता रहा है और इसमें आए यह तो पेपर के बारे में आपको बताया गया आ है ही है कि आप देख लीजे कि 14-11-2019 को आपका नोटिफिकेशन का प्रकासन किया गया है और आन-लाइन आवेदन के बारे में दोस्तों यहां आप आएंगे तो देख लीजे कि आन-लाइन आवेदन 20-11-2019 19 दोपार 12 बजे से 19-12-2019 राती 12 बजे तक आप कर सकते हैं और दोस्तों अगर फार्म में आपकी कोई तुरूटी होती है तो आप 23 नवंबर से 11 दिसंबर तक आप अपने फार्म में सुधार कर सकते हैं पर उसके लिए दोस्तों आपको 50 रुपे अलग से चार्ज देना तो एक एक चीजश बताया है योगts दोस्तों बताया गया है यहां पर देख लीजिए आपका जो पेपर के बारे 50 बताया गया है कि 12-12 2020 को आपका पेपड़ होगा और दस दिन पहले दोस्तों आपका एडमिट कार्ट आ जाएगा और आपको इस में सके माद्यम से परिक्षा का सहर एबं सेंटर के माद्यम में पूरी जानकारी दे दी जाएगी और दोस्तों इस फार्म को कौन-कौन डाल सकता है दोस्तों जिनका graduation complete है या तो दोस्तों जो final year में है तो अभ्यारती इसका फार्म डाल सकते हैं और दोस्तों इसका फार्म डालने के लिए रोजगार पंजियन होना अनिबार है दोस्तों में एक वीडियो पहले ही बना के आपको बताए थे कि अगर आप कोई 330 है दोस्तों Journal OBC HTSC सभी की पोश्ट है Journal OBC HTSC वालों के लिए सभी की पोश्ट इमिला के 330 है OBC HTSC और EWS के जो ब्यारती है उनको graduation दिया जाएगा और दोस्तों इसमें नीचे आए तो आपके जो detail का है तो उसको सहर के पास हैं और वही आप ग्याम के लिए सेंटर ले ले अब दोस्तों और इसमें आप और नीचे आए तो पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी कि जो आपकी आई कोई गरना की जाएगी तो दोस्तों आपकी जो आई कोई गरना की जाएगी तो एक जनवरी 2020 से की और दोस्तों 40 बरस के अंदर होनी चाहिए यानि दोस्तों 21 साल से लेके 40 सार तक क्या 32 इसमें फार्म डाल सकते हैं और OBC वालों को 3 साल की चूट और HTSC वालों बेहरती को दोस्तों 5 साल की चूट दी जाएगी और आग गरना आप देख लिजिए कि 1-120 से की जाएगी और 62 सा ना 84 सेंटी मीटर और दोस्तों फुलाने पर आपका 90 सेंटी मीटर होना चाहिए दोस्तों इसमें और आप नीचे आएंगे तो आपको डीटेल से एक्जाम फीज के बारे में जानकारी मिल जाएगी तो आप वो भी देख लिजिए और नीचे इसमें चले दोस्तों आपको एक वीडियो और कल बता देंगे डीटेल से आपको फार्म पैसे भरना है तो आप निस्पी कर रहे हैं वो कल आपको वीडियो मिल जाएगा अब दोस्तों देख लीजिए केवल अगर आप राज्य सेवा है तो आपको 750 रुपए लगेगा और दोस्तों अगर आप दोनों प करते हैं तो आपका 2000 रुपए लगेगा तरिक दोस्तों पोटल 440 रुपए आपको देना पड़ेगा दोस्तों इस वीडियो में भी इतनी